रसमलाई लगभग सभी को खाना बहुत ही पसंद है। आज हम बनाएँगे घर पे रसमलाई। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक लीटर ये हमने दूध को गर्म कर लिए हैं और देखिए दूध में मलाई भी है तो मलाई के साथ ही इसमें हम बना रहे हैं। इसमें हम डालेंगे विनेगर, एक बड़े चम्मच विनेगर डाल के इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे आप मिक्स कर लेंगे देखेंगे दूध फटने लगेगी। आइए देखिए हमारे दूध फटने लगी है। ये जैसे ही फटने गए अब इसे गैस अप करके नीचे उतार लीजिए, एक छलनी लीजिए और एक किसी कपड़ा लीजिए, इस तरह के अच्छे से अच्छे वाला कपड़ा लीजिए। आप इसमें डाल दीजिए जो दूध हमने फाड़ लिए थे उसे डाल के इसे छान लीजिए। इसे अच्छी तरह से छान लीजिए। छानने के बाद फिर दोबारा इसमें पानी डाल लीजिए ताकि जो हमने विनेगर डाला था वो विनेगर का स्मेल ना आए, इसलिए इसमें दो तीन बार अच्छे से पानी डालते हुए इसे अच्छी तरह से छान लीजिए। अच्छे से धो के इसे इस तरह से छान लीजिए और ये पानी को फेंक लीजिए या दूध दाल में आप इसमें पानी को यूज भी कर सकते हैं। अब ये देखिए कितना अच्छा से हमारे बन के तैयार हो गया है ये हमारे छेना। अब इसे इस तरह से अच्छी तरह से निचोड़ दीजिए। इसका पानी जो एक्स्ट्रा पानी है सारे निकल जाना चाहिए। इस तरह से अच्छे से निचोड़नी है। अब इसे किसी जगह में इसे टांग के रख लीजिए या इसी तरह से रख लीजिए एक घंटे तक। ये हमने दूसरा और एक लीटर दूध हमने गर्म करके रखा है। अब ये देखिए दूध भी हमारे उबलना शुरू हो गई है। इसे दूध को उबाल उबाल के इसको आधा कर लीजिए, आधे लीटर जैसे हो जाना चाहिए, मतलब थोड़ी सी गाढ़ी होनी चाहिए दूध। जैसे गाढ़ी होने लगे इसमें ऐड कर लीजिए चीनी। चीनी हम हाफ कप ले रहे हैं, आप अपने पसंद के मीठा जितना पसंद है उस हिसाब से चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी केसर के धागे डाल रहे हैं ताकि अच्छी कलर आए और अच्छे टेस्ट भी आए। हाफ छोटी चम्मच इलायची पाउडर टेस्ट के लिए। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसे दोबारा फिर अच्छे से उबालने दीजिए। अच्छी तरह से फिर इसे थोड़ी सी गाढ़ी होने दीजिए। इसमें केसर में अगर कलर नहीं आ रही है तो इस तरह से थोड़ी सी फूड कलर लीजिए। हमने केसरी कलर बस दिए, देखिए थोड़ी सी एक पिंच डाल दीजिए ताकि हमारे दूध में अच्छे कलर आए। आप चाहे तो फूड कलर के बदले में आप थोड़ी सी हल्दी पाउडर एक पिंच इसे भी डाल सकते हैं। अब इसे इस तरह से अच्छे से ये देखिए हमारे कलर आ गई है। अब इसमें ऐड कर लेते हैं ड्राई फ्रूट्स। ये हमने काजू लिए बारीक काट के रखा था, बादाम इसे भी हमने बारीक काट लिए थे।
ये पिस्ता, इसे भी हमने बारीक काट के रख लिए थे। इन सभी को हम मिक्स करते हैं अच्छे से, इसे फिर उबालने देंगे और इसे और थोड़ी सी गाढ़ी होने के लिए इसे हम छोड़ देंगे। धीमी आंच पे इसमें रख लेते हैं गैस पे। ये हमने दो दूध को हमने बाँध के रखा था। ये देखिए अच्छे से हमारे छेना बन के तैयार हो गया है, ड्राई हो गया है अच्छी तरह से। ये देखिए अब इसे अच्छे से मैश कर लीजिए। अगर ये ज़्यादा ड्राई हो रही है तो इसमें थोड़ी सी दूध या पानी इसमें ऐड करके इसे मैश कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर लीजिए एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर डालते इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। कॉर्नफ्लावर या मैदा जो आपको अच्छा लगे वो डालते इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें थोड़ी थोड़ी दूध ऐड करते हुए इसे अच्छे से दोबारा इसे गूंथ लीजिए। अच्छे से इसे अच्छी तरह से इसे मल लीजिए, एकदम मुलायम से हो जाना चाहिए, अच्छे से मुलायम होना चाहिए। इस तरह से देखिए हाथ से रगड़ रगड़ के इसे इस तरह से अच्छे से इसे मैश कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से इसमें, ताकि कोई भी कांचे से ना बने। और इसे इस तरह से मलने के बाद इसे इस तरह से लड्डू बना के यानी टिक्की बना के देखिए। अगर अच्छी से बन रही है तो ठीक है, अगर नहीं बन रही है तो दोबारा इसे इस तरह से फिर इसे आठ दस मिनट तक इस तरह, इस तरह से अच्छे से मैश कर लीजिए। और इसे इस तरह से लोइयाँ तैयार कर लीजिए। अच्छे से जब मुलायम हो जाए तब इस तरह से छोटे छोटे पहले टिक्कियाँ तैयार कर लीजिए। देखिए इस तरह से गोल कर लीजिए और इसे हल्की सी प्रेस कर लीजिए। और देखिए हमने छोटे छोटे टिक्कियाँ इस तरह से हम बना रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से छाई छोटे बड़े कर सकते हैं। मैंने बस थोड़ी सी छोटे छोटे लोइयाँ इस तरह से मैं बना रही हूँ। ये देखिए इस तरह से, इसी तरह से बाकी सभी को हम तैयार कर लेते हैं। ये हमने सभी को इसी तरह से टिक्की बना के तैयार कर लिए हैं। हमने जो दूध हमने गर्म करके रखा था, ये देखिए ये भी अच्छी सी गाढ़ी हो गई है। इसे भी ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है, बस थोड़ी सी गाढ़ी होना चाहिए ताकि जो हम मलाई रसमलाई डालेंगे वो अच्छे से दूध को सोख लें। इसलिए ये हमने गैस ऑन करके कढ़ाई हमने गरम कर लिया, उसमें हम डाल लिए एक कप चीनी। अब इसमें ऐड कर लीजिए एक कप का तीन कप पानी। पानी अच्छे से इसमें मिला दीजिए और इसे अच्छे से उबाल आने दीजिए। और ये देखिए हमारे अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है। जब ये अच्छे से उबाल आना शुरू हो जाए, अब इसमें जो हमने टिक्की बना के रखा था उसे डाल दीजिए। उबालते हुए चाशनी में ही इसे डालनी है। ठंडा चाशनी में डालेंगे तो ये आपके अच्छे से सॉफ्ट होंगे नहीं, अच्छे से फूलेंगे नहीं। अब इसे कवर कर लीजिए, कवर कर लीजिए हाई फ्लेम में इसे आठ नौ मिनट तक इसे पकानी है। आठ नौ मिनट बाद ये देखिए हमारे अच्छे से फूल के आ गया है ऊपर तक, देखिए कितना अच्छे से। अब इसे धीरे धीरे इस तरह से पलट लीजिए।
इसी तरह से इसे पलटने के बाद इसे फिर कवर कर लीजिए। फिर इसे और लो फ्लेम में, मीडियम फ्लेम में और आठ दस मिनट इसे कवर करके छोड़ दीजिए। अब ये देखिए, उसके बाद ये देखिए हमारे कितने अच्छे से सॉफ्ट बन के तैयार हो गई हमारे रसमलाई। अब इसे गैस ऑफ़ करके नीचे उतार लीजिए और हल्की सी जब ठंडी होने लगे एक बाउल में इसे निकाल लीजिए। ये आपकी जो टिक्की आपने तैयार की है थोड़ी सी गर्म होना चाहिए या दूध गर्म होना चाहिए, थोड़ी सी ज़्यादा गर्म नहीं करनी है, हल्की सी गर्म रहनी चाहिए। अब जो दूध हमने बना के रखा था इसे इसके ऊपर डाल लेनी है। अब इसे इसी तरह से बाहर में ही रख दीजिए पाँच छः घंटे तक, फ्रिज में भी ना रखें, बाहर में रखनी है। पाँच छः घंटे बाद इसे खाइएगा। मैं इसे थोड़ी बस आधे घंटे बाद इसे मैं निकाल के दिखा रही हूँ। और ये देखिए कितना अच्छे से हमारे सोख लिया है। जो रसमलाई अच्छे से हमारे बन के तैयार हो गई है। देखिए आधे घंटे बाद अगर पाँच छः मिनट आप रख लें, पाँच छः घंटा अगर आप रख लेंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट और मुलायम बन के तैयार हो जाएँगे। एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा ज़रूर। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। हमारे इस तरह के और नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।